आजकर लोगों की सरीर में छोटी मोटी बिमारिया होना तो आम बात है तो वहीं कुछ लोग इन छोटी छोटी बिमारियों से ग्रसित भी रहते हैं लेकिन वहीं छोटी मोटी बिमारिया कब भयानक बिमारी का रूप धारन कर ले पता ही नहीं चलता जैसे हाथ पैर में कम पन होना अक्सर लोगों के हाथ पैर में कमपन होने लगता है जिसे लोग नजरंदाज कर देते हैं वही कुछ लोग इसे कमजोरी समझ कर भी नजरंदाज करते हैं लेकिन आपको अगहा कर देगी हाथ पैर का कापना कोई छोटी बिमारी नहीं होती या एक बेहदी खतरनाग बिमारी होने का संकेत देता है अगर आप भी समस्या से परिशान है तो अपने डॉक्टर की सला अवस्य ले आए जानते हैं इससे क्या क्या बिमारिया हो सकती है वही अगर आपके भी हाथ पैर कापते हैं तो आप डॉक्टर से चक अवस्य करवाएं आपको बता दे कि हाई ब्लड प्रेसर होने से सरीर का ब्लड सर्कुलेशन का लेवल बहुत जादा बढ़ जाता है जिससे आपके हाथ पैर कापने लगते हैं साथ ही आपको कमजोरी महसूस होने लगती है वही आपको बता दे कि अगर आपके सरीर में लो ब्लड सुगर है तो आप सतर्क रहें इससे भी आपके हाथ पैर कापते हैं क्योंकि low blood sugar से आपके सरीर का stress level बढ़ जाता है और आपको बहुत सी समस्याई होने लगती है आपको बता दे कि आपके सरीर में विटामिन B12 की कमी होने के कारण भी आपके हाथ पैर अकसर कापते रहते हैं जिससे आपकी हड्या भी कमजोर होने लगती है और आप ठकान महसूस करते हैं नमबर फोर एनीमिया एक गंभीर बिमारी होती है आम भासा में इसे खून की कमी का होना भी कहा जाता है जिससे आपके हाथ पैर कापने लगती हैं साथ ही आपको कमजोरी महसूस होती है स्ट्रॉक के कारण आपको बता दी कि सरीर में ब्लड सर्कुलेशन बिगरने के कारण आपको स्ट्रॉक की समय स्या होने लगती है जिससे आपके हाथ पैर कापने लगते हैं इसके लावा ट्रेमर आपके सिर में नीरो ट्रांस्मीटर केमिकल लीक होने की वज़े से आपके अब अपना चेक अप डॉक्टर से अवस्थे करा हैं नेक्स्ट नाइन हेल्थ डेक्स क्योरेंट से रानी की रपोर